1590 में इस मंदिर की स्थापना की गई थी नमस्कार दापाबर विपेक के साथ मैं आपका स्वागत है और मैं खड़ा वाओं व्रिंदावन में मेरे पीछे आप जो देख रहे हैं यह मदन मौहन मंदिर है यह 1590 में बनाधा इसकी भी स्टोरी ये बनने के पीछे एथियासिक मंदिर है तो चलिए मंदिर दिखातें और बताते हैं आपको इस टोरी और वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह जमना के किनारे पहाड़ी पे स्थित है और काफी पुराना मंदिर है यह मदन मुहन जी का मंदिर है तो आपको दिखाते हैं और बताते हैं इसके बारे में पहले आप देख लीजिए किती सारी सीड़िया उपर चड़ने के लिए और काफी प्राचीन मंदिर है यह और उपर चड़के नीचे का आप यह भी दिखाऊंगा आपको 1590 में इसकी स्थापना की गई थी और यह रामदास खत्री जी ने बनवाए था यह मंदिर देख सकते हूं तर यमना जी है और यह मंदिर में एंट्री कर लिए हमने लाल पत्थर का बना हुआ है पूरा मंदिर कारेगरी देख सकते हैं आप कितनी अच्छी हो रखी है तो चलिए फिर घूमते हैं इस मंदिर की स्थोरी यह है रामदास खत्री जी एक बहुत बड़े वैपारी थे जो कि यमना जी में सफर करते थे दिल्ली से आगरा के लिए तो उनकी नाओ यहां पर फस गई थी तो उन्होंने मदन मोहन जी से प्रात्ना की और उनकी नाओ चल पड़ी इसी मानता में उन्होंने यह मंदिर बनवाया आप कारेगरी देख सकते हैं इस मंदिर की कितना अच्छा काम हो रखा है और काफी उचा है यह वीडियो फोटो लेना लाउड नहीं है मंदिर के अंदर की मैं भार से दिखा रहा हूँ आपको काफी फ्राचिन मंदिर है मंदिर का रास्ता यह भी है यह मंदिर पहाडी पे बसा हुआ है टीले पे कि आसपास एक दो बिल्डिंग और बना रखें आप देख सकते हैं में मंदिर बीच वाला है आप वो दे सकते हैं जमना जी भे रही है और हम मंदिर पे खड़े हुए यहां जमना जी भेहा करती थी किसी टाइम में अब मंदिर बना हुआ है पूरा आप देख सकते हैं कितनी भारिक से काम हो रखा इस मंदिर में कितनी अच्छी तरीके से डिजाइन कर रखा में किस तरीके से कारी कारीगरों ने इस पर काम किया होगा आप देख सकते हैं कि अब आपको वहां से वियू दिखाते हैं जहां मंदिर बना हुआ है जिस पाड़ी पे वहां से वियू दिखाते हैं आपको कि कितना प्यारा लगता है तो चलिए हम इस पर उपर चड़ते है या फिर आपको दिखाते हैं वीव यह देखें अब आपको दिखाता हूं उपर से कितना प्यारा विव है और आप सामने देख सकते हैं वो यमना जी भेह रही है पहले यहां तक यमना जी भेहती थी इतनी उचाही पर बना हुआ है यह मंदिर यहां उनकी वैपारी की नाव फस गई थी अभी नीचे से दिखाते हैं देखें इतने उचे टीले पर बना हुआ है मंदिर और इस टीले पर नाव फस गई थी उसकी तो उन्होंने मदन मोहन जी से प्रात्ना की और नाव चलने लगी उसी लिए इसी लिए इस मंदिर को बनाया गया उस वैपारी ने और क्रिशिन जी का एक रूप है मदन मोहन अब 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 अब